हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों। जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि हमने साइंस में सेवन स्टैंडर्ड की अगर बात करें तो हमने टोटल चैप्टर नंबर थर्टीन तक कंप्लीट किया हुआ था। दिवाली के कुछ दिन आपको ब्रेक मिले थे तो साइंस का लेक्चर उसके बाद नहीं हो पाया। तो थर्टीन लेक्चर्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, I mean thirteen chapters के वीडियोस जितने भी हमने डाल चुके हैं। अगर आपको पुराने कुछ वीडियोस देखने हैं अप टू थर्टीन चैप्टर तक तो आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप सेवन स्टैंडर्ड के प्लेलिस्ट में साइंस के डिपार्टमेंट में जाके आप देख सकते हो, आपको बहुत सारे वीडियोस बने हुए मिल जाएंगे। आज जो हम लोग को पढ़ना है दोस्तों वो है सेवन स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक नया चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number fourteen, elements compound and mixture. And दोस्तों इसके लिए आज जो है हमारा लेक्चर नंबर वन है। एंड एक चेंज आपको देखने मिल रहा होगा दोस्तों, तो आज से आपको एक और सरप्राइज देने जा रहा हूं कि आपके जो साइंस के लेक्चर्स होंगे वो भी इसी प्रकार फेस कैम वीडियोस होने वाले दोस्तों। जैसे कि आपको पता था कि हम कुछ दिन पहले तक हम साइंस के जो लेक्चर्स थे वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग देते थे आपको, बट यहाँ पे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर फेस कैम बनाइए, फेस कैम बनाइए। तो that's why हम मैथ्स के जैसे ही, जिस तरह मैथ्स होता था आपका फेस कैम, उसी तरह यहाँ पे साइंस के भी आज से आपको फेस कैम वीडियोस देखने मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज पसंद आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे इस चैप्टर की, जिसका नाम है elements compound and mixture. तो नॉर्मली देखो ये चैप्टर आप देखोगे तो बहुत ही सिंपल चैप्टर है। इसमें हम लोग को क्या पढ़ना है, एलिमेंट्स क्या होता है, कंपाउंड्स क्या होता है और मिक्सचर क्या होता है। ये तीनों का एक ब्लेंड हम लोग को पढ़ना है, जिससे हम लोग को समझ में आएगा कि क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती है ये सभी चीज में, किस तरह से फॉर्मेशन होता है और क्या इंटरनल चीजें होती है जो हमें पढ़ने की जरूरत होती है। सबसे पहला यहाँ पे और एक कंडीशन है कि आपके पास टेक्स्ट बुक अपने हाथ में जरूर से होना चाहिए। स्क्रीन रिकॉर्डिंग में तो आपको वहां पे ही टेक्स्ट बुक दिखता था तो काम चल जाता था, लेकिन यहाँ पे आपके पास टेक्स्ट बुक जरूर से होना चाहिए दोस्तों। तो नहीं है अगर टेक्स्ट बुक तो आप पीडीएफ ओपन करके भी बैठ सकते हो, अगर है तो वहां पे आप फिजिकल टेक्स्ट बुक को ओपन करके बैठिए। अभी टेक्स्ट बुक खरीद लीजिए दोस्तों, अगर आपने नहीं खरीदा है तो। अभी तो सब स्कूल कॉलेजेस कुछ दिन के बाद सब खुल जाएंगे, तो आप लोग को जरूरत तो पड़ने वाली है वैसे भी, तो फटाफट से खरीद लीजिए बुक। तो सबसे पहला जो टॉपिक आप देख सकते हो वो है classify the following substance according to their properties. कुछ यहाँ पे प्रॉपर्टीज सब्सटेंस लिख के दिए, जैसे कि एग्जांपल के तौर में अगर मैं आपको बताऊं, that is let suppose water है आपके पास, ठीक है, एंड उसके बाद बात करें थर्माकोल है, ठीक है, मैं कुछ यहां पे लिख के दिखाऊंगा, थर्माकोल, आयरन है, सॉइल है, ठीक है ना, लेट सपोज इस प्रकार है। एंड बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे आपको देखने मिलेंगे। तो ये जो सब्सटेंस होते हैं नॉर्मली अगर बात करूं तो हर एक का ना एक प्रॉपर्टी होता है। जैसे कि अगर हम कुछ प्रॉपर्टीज यहाँ पे डिस्कस करवाएं आपको, तो पानी, पानी क्या है, सबसे पहली बात तो ये लिक्विड है, ठीक है ना। अगर state of matter, solid, liquid and gas, ये तीन स्टेट ऑफ मैटर होते हैं, ये तो आपको पता ही है दोस्तों, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, लिक्विड स्टेट हो गया। अब इसकी भी कुछ प्रॉपर्टी है कि पानी का एक बॉइलिंग पॉइंट होता है, एक लाइक गैसियस पॉइंट होता है कि 100 डिग्री पे जाके वो गैस में कन्वर्ट हो जाता है, वेपर्स बन जाता है। 0 डिग्री पे जाके वो फ्रीजिंग हो जाता है, फ्रीजिंग पॉइंट हो जाता है। थर्माकोल क्या है, एक है तो सॉलिड लेकिन बहुत हल्का है। आयरन उसको हम लोग थोड़ा सा भी प्रेशर लगाएंगे तो टूट जाता है, देखा आपने, ब्रिटल है वो। एंड आयरन आपको पता है कि बहुत ही वजन होता है, मजबूत होता है, इसके अंदर डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी होती है। तो ऐसे बहुत सारे प्रॉपर्टीज है। सॉइल क्या होता है, है तो सॉलिड लेकिन एकदम भुरभुरा होता है, ब्रिटल है। तो ये सभी चीज क्यों मैं बता रहा हूं कि आपको मैं बता सकूं कि क्या-क्या होता है प्रॉपर्टीज अलग-अलग सब्सटेंस का। तो इससे एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा कि जितने भी सब्सटेंस प्रेजेंट है ना दुनिया में, आप देख सकते हो there are so many types of substance which are present in the world. तो हर एक के प्रॉपर्टी क्या होते हैं, अलग होते हैं, डिपेंडिंग अपॉन वो क्या है, कैसे, कहां से ओरिजिनेट हुआ, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये तो बात कर ली मैंने क्लासीफाई की। अब एक और डेफिनेशन यहां पे पूछता है दोस्तों, matter, what do you mean by matter. एक पॉइंट है हमारा, अगर मैं बात करूं मैटर की तो आपने ये चीज सुना होगा पहले भी, दैट इज मैटर। ओके, तो मैटर क्या होता है, मैटर इज एनीथिंग, कुछ भी हो सकता है। Matter is anything that occupies space, यानी कि जो भी चीज यहां पे स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहा है, कुछ जगह को कंज्यूम कर रहा है। लेट सपोज एक ग्लास है मेरे पास, ठीक है ना, एक ग्लास है, ग्लास को मैंने टेबल पे रखा, तो टेबल पे रखने से क्या हो गया कि उसने उसका जो स्पेस है, उतना जो स्पेस होगा वो ऑक्यूपाई कर लिया, वो जगह ले लिया उसने, यानी कि वो क्या हो गया, एक मैटर हो गया। पानी है, कहीं पे भी रख लो, ठीक है ना, उसने क्या किया, वो स्पेस को ऑक्यूपाई कर लिया। तो हर एक चीज जो स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेता है उसको हम लोग मैटर बोलते हैं। तो क्या हो गया डेफिनेशन यहाँ पे कि matter is anything that occupies space. ये तो आपको क्लियर हो गया होगा कि मैटर क्या होता है, एंड ये जो एग्जांपल्स मैंने बताया ये क्या होता है, ये आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, तो ये समझ में आ गया। अब थोड़ा सा और बात कर लेते हैं, यहाँ पे एक टॉपिक है, जैसे कि मैटर तो आपको मैंने समझा दिया कि क्या होता है कि ये जो टर्म होता है matter is also use as a synonym of a substance, यानी कि कोई भी सब्सटेंस को आप क्या बोल सकते हो, इट इज ए मैटर, आप बोल सकते हो क्लियरली। एंड हाउएवर हम लोग बोल सकते हैं कि जो सिंगल टर्म होता है is use as a single concept, यानी कि कोई भी सब्सटेंस हो, चाहे वो एक हो चाहे वो दो हो, जितने भी सब्सटेंस हो हम लोग उसको कंसिडर करते हैं एज ए मैटर, चाहे वो कितना भी छोटा हो चाहे वो कितना भी बड़ा हो। और यही सब चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, मैटर बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि क्या होता है नेचर, ये जो मैटर्स होते हैं ना उनके नेचर क्या होते हैं। तो ये जो प्रॉपर्टी है हमारा, ये जो एक हेडिंग है आप देख सकते हो बुक में, next heading, the particular nature of matter and the properties of matter. What do you mean by nature and what do you mean by property. तो जैसे मैंने बोला हर एक सब्सटेंस के क्या होते हैं, कुछ ना कुछ खूबियां होती है, कुछ प्रॉपर्टीज होता है, एक नेचर होता है। तो वो नेचर एंड प्रॉपर्टीज को हम लोग को समझने की जरूरत पड़ती है। तो लेट्स सपोज यहाँ पे अगर कोई भी मैटर यहाँ पे प्रेजेंट हो सकता है तो कौन से फॉर्म में प्रेजेंट हो सकता है। स्टार्ट में ही मैंने बताया कि the matter always present in the solid, liquid and gaseous substance. ठीक है, एक प्लाज्मा भी होता है, लेकिन ये अभी सेवन स्टैंडर्ड के हिसाब से मैं बताऊंगा तो आप लोग के सर के ऊपर से जाएगा। तो ये हम जब हायर स्टैंडर्ड में जाएंगे, इंजीनियरिंग वगैरह करेंगे तो थोड़ा सा अच्छे से समझ में आएगा प्लाज्मा क्या होता है और एक होता है। तो basic there are three states of matter, और we can say the nature of that particular substance, that is solid, या तो वो सॉलिड हो सकता है, या तो वो लिक्विड होगा, या तो वो गैस होगा, ये तीन स्टेट के हिसाब से हो सकता है। एंड जितने भी प्रॉपर्टीज है ये इसी चीज के ऊपर रिस्पॉन्सिबल होती है, इसी चीज के ऊपर डिपेंड करती है। और हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो सब्सटेंस होते हैं they can be divided into smaller particles and इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है ये इनको अलाउ करती है। जैसे कि आपको पता होगा कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जिनको हम चाहे तो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, अगर कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जिसको हम लोग चाहेंगे अगर छोटे-छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो तो वो नहीं होंगे। तो still there are various types of substance we can see. तो जो प्रॉपर्टी है, जैसे कि व्हाइट कलर का एक चौक अगर हम लेते हैं, आपने सभी ने चौक देखा होगा, अभी तो हम लोग मार्कर एंड, uh, बोर्ड यूज करते हैं व्हाइट वाला, लेकिन आपके स्कूल में अगर वो ग्रीन बोर्ड या फिर ब्लैक बोर्ड होता है उसके ऊपर व्हाइट चौक से लिखते हैं तो आपने जरूर से देखा होगा व्हाइट चौक को। या फिर अगर बात करें जो इंक का ब्लू कलर होता है या फिर जो फ्रेगनेंस होता है परफ्यूम का, ये सभी चीज क्या एक प्रॉपर्टी तो है। जैसे कि हमने चौक का एग्जांपल लिया तो चौक को आप क्या करो, एक तरीके से थोड़ा सा प्रेशर अप्लाई करो, देखो एकदम बारीक पाउडर जैसे कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि क्या हो गया, उसका एक प्रॉपर्टी है कि वो टूट के बिखर गया और पाउडर जैसा कन्वर्ट हो गया। सेकंड जो मैंने बात किया ब्लू कलर का इंक, अगर मैंने किसी चीज पे भी डाल दिया तो वो कैसे फैल जाता है, तो ये भी एक प्रॉपर्टी हो गया ना कि वो फैलने वाला नेचर उसका प्रॉपर्टी है। तीसरा मेरा परफ्यूम है, अगर कहीं पे भी मैं ऐसा परफ्यूम को स्प्रे करता हूं तो यहाँ पे पूरा जगह वो क्या होता है, लाइक, अ, फैल जाता है यहाँ पे और एक तरीके से हर जगह स्मेल आ जाता है, ठीक है ना, एक पर्टिकुलर लिमिटेड एरिया तक। तो ये भी उसका एक प्रॉपर्टी हो गया गैस का। तो हर एक का प्रॉपर्टी है, सॉलिड का चौक के एग्जाम्पल से देख लिया, लिक्विड का इंक के एग्जाम्पल से देख लिया, एंड जो गैसेस है उसका परफ्यूम के एग्जाम्पल से देख लिया। तो ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। सेकंड यहाँ पे बात करेंगे, सेकंड पॉइंट उसी में दिया हुआ है कि हम लोग अगर क्लासीफाई करना है, लेट सपोज आपके पास, आपके पास बहुत सारी चीजें दिए हुए हैं, अब मैं आपको थोड़ा सा रीड करके दिखा दूं क्या क्या एग्जांपल्स है। जैसे कि, अ, गोल्ड हो गया, मिल्क है, वाटर है, प्लैंक है, कंक्रीट है, सॉल्ट, सॉइल, अ, कोल, स्मोक, ये सभी कुछ एग्जांपल्स है, शरबत, खिचड़ी, steam, these are the some examples. तो ये तो आपको बेसिक पता है। और आपको अगर मैं पूछ लूं कि ये सब में से सॉलिड कौन था बताओ, ये सब में से लिक्विड कौन था बताओ, ये सब में से गैसेस कौन सा था, तो, तो यू कैन इजीली क्लासीफाई, क्योंकि आप लोग को ये चीज समझ में आ जाता है कि कोई भी कठोर चीज होता है, कड़क चीज होता है तो उसको सॉलिड बोलते हैं, कोई भी एकदम नॉर्मल लिक्विड जैसा बहता है, दैट इज पानी जैसा जो बहता है उसको लिक्विड बोलते हैं। और जो नॉर्मली हमें गैसेस जो होते हैं वो जो नॉर्मली दिखाई देते तो नहीं है, लेकिन उसकी भी प्रॉपर्टीज बहुत सारे हमने पढ़ी हुई है, तो आप आइडेंटिफाई कर पाते हो whether it is a solid, liquid और गैसेस, ठीक है। और ये जितने भी चीजें होती है, अगर मैं एक, एक नॉर्मल सा एग्जांपल दूं, ये जितने भी चीजें मैंने बात की ये सब क्या आते हैं, it comes under the matter. ये सब के सब किसमें आते हैं, मैटर के अंदर आते हैं। वो चाहे सॉलिड हो, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो गैस हो, ये तीनों के तीनों क्या है, तो मैटर ही कहीं ना कहीं वो एक स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहे हैं। और हर एक का प्रॉपर्टीज भी क्या होता है, अलग अलग होता है। तो जनरली देर आर बात, अ, अगर मैं एक बात बोलूं यहाँ पे, तो जनरली कोई भी, अ, सब्सटेंस का या फिर कोई भी मैटर का there are two only main properties, that is mass and volume. या तो वो सब्सटेंस का मास होगा, एक वजन होगा, या तो वो सब्सटेंस का एक वॉल्यूम होगा। जैसे कोई एग्जांपल आपको मैं बताता हूं, यहाँ पे मैं लिख के ट्राई करता हूं। लेट्स सपोज कि यहाँ पे आपके पास एक वजन है, ठीक है ना, लेट्स सपोज कि ये फाइव के जी का कुछ वजन रखा हुआ है। तो नॉर्मली इसका अगर मुझे वजन नापना है तो हम लोग किसमें मापेंगे, वेट मापेंगे, दैट इज वजन मापेंगे। अगर वही मैं बात करूं यहाँ पे कि एक मेरे पास एक बॉटल है, ठीक है ना, एक मेरे पास क्या है, एक बॉटल है एंड यहाँ पे पानी भरा हुआ है, यहाँ तक पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो मैं क्या बोलूँगा कि फॉर एग्जांपल ये बॉटल एक लीटर का होगा, तो मैंने मापा क्या कि ये इसके अंदर वन लीटर जो भी है आपका लिक्विड भरा हुआ है, वन लीटर लिक्विड भरा हुआ है। और मैं बोलूँगा कि ये जो भी सामान होगा इसका जो वेट है वो क्या है, फाइव के जी है। यहाँ पे क्या हो गया, ये चीज हो गया मास और ये चीज क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया। यानी कि हर एक सब्सटेंस या फिर हर एक मैटर क्या होता है, या तो वो मास में मेजर होगा, वजन में वेट या फिर मास में वजन, आ, क्या बोलते हैं उसको, मेजर होगा, एंड या तो वो लिक्विड जो रहेगा या तो वो वॉल्यूम में मेजर होगा। एंड सेम अप्लाई होता है गैस में भी। गैस आपने देखा होगा कि गैस भी जो होता है वो वॉल्यूम में, कि लेट सपोज मैं बोलूँगा ये रूम है, ठीक है ना, जहां पे मैं पढ़ा रहा हूँ ये एक रूम है, तो यहाँ पे भी ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा, तो मैं बोलूँगा कि इसके अंदर कितना वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन प्रेजेंट है। मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कितना किलो ऑक्सीजन प्रेजेंट है, तो, तो ऐसा तो बोलूंगा नहीं। तो हर एक चीज का क्या होता है, एक मेजरमेंट यूनिट होता है, एक तरीके से मेजरमेंट करने का तरीका होता है। तो जो मैंने बोला आपको सबसे पहला जो था वो है मास, या तो वो मास में होगा कोई भी चीज, या तो वो क्या होगा, वॉल्यूम में होगा, लीटर्स में हम लोग मेजर करते हैं। ये तो बात हो गई। और भी बहुत सारे प्रॉपर्टीज है, तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि बहुत सारे ऐसे सब्सटेंस आपको दिखने मिलते हैं जिसमें दो से तीन चीज का मिलावट होता है। अब मिलावट बोल रहा हूं यानी कि हमारा यहाँ पे जो दिख रहा है आपको ये वर्ड मिक्सचर, यस, तो मिक्सचर क्या होता है, दैट इज कि कुछ ऐसे सब्सटेंस जिसमें और कोई सब्सटेंस अगर ऐड हो जाते हैं इन एनी प्रोपोर्शन, कोई भी प्रोपोर्शन में हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि हाँ फिक्स भी हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो एक स्पेसिफिक प्रोपोर्शन में हो। लेट सपोज मैंने यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ गोल्ड का, ठीक है ना, जो सोना होता है वो हंड्रेड परसेंट प्योर सोना होता है नहीं, ठीक है, वो सोने में हम लोग बहुत सारी चीजें मिलाते हैं, सिल्वर भी मिलाया जाता है एक तरीके से, कॉपर भी मिलाया जाता है, यानी कि कुछ चीजें हम लोग क्या करते हैं गोल्ड में मिला रहे हैं। अब गोल्ड क्या है, एलिमेंट है, वो हम लोग पढ़ने वाले हैं अगला टॉपिक में, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूं मिक्सचर का। तो मिक्सचर इज एनीथिंग, जैसे कि आप एक नींबू शरबत भी बना के पीते हो, तो वो जो नींबू शरबत आप बना रहे हो दोस्तों, उसमें भी क्या है, एक तरीके से अलग अलग चीजें का मिक्सचर है, पानी है, शक्कर है, नमक है, फिर आप नींबू निचोड़ रहे हो उसमें, ठीक है ना, तो अलग अलग चीज का मिक्सचर है। तो वो मिक्सचर क्या होता है, that is a combination of variety of substance in any proportion is called as mixture. एक डेफिनेशन भी यहाँ पे वही बोलता है कि whenever the other kinds of matter are made up of two और मोर सब्सटेंस, दो या फिर दो से ज्यादा सब्सटेंस से बना होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्सचर बोलते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर टॉपिक भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं एक और टॉपिक आज के दिन डिस्कस करना चाहूंगा मैं आप लोगों के साथ, जो कि है एलिमेंट्स, ठीक है। तो एलिमेंट्स ये वर्ड ये आपने बहुत बार सुना होगा, ठीक है ना, मैं एक हेडिंग डाल देता हूं यहाँ पे एलिमेंट्स वर्ड, ठीक है। Let suppose this is an element, ठीक है, ये क्या है, एक एलिमेंट है, हेडिंग। अब मैं बात करता हूं एलिमेंट तो आपने सुना होगा बहुत पहले, what do you mean by element? Element क्या होता है, कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस ले लो, एग्जांपल के तौर पर मैं बता रहा हूं, कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस ले लो जिसके अंदर बहुत सारे एटम्स ऐसे हैं, बहुत सारे एटम्स की बात कर रहा हूं, छोटे छोटे टुकड़े, एटम्स ऐसे हैं जो सिर्फ एक ही तरीके के हैं। लेट सपोज एक आयरन का मैं टुकड़ा ले लेता हूं, इतना बड़ा मैंने आयरन का टुकड़ा ले लिया। अब आयरन के टुकड़े के तो छोटे छोटे पीसेस से बना है वो, क्योंकि छोटे चीज से वो बड़ा चीज बनता है ना, लेकिन वो जो टुकड़े हैं दोस्तों वो एक ही टाइप के हैं, यानी कि आयरन के अंदर क्या होंगे, एक ही टाइप के कंस्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट होंगे, एक ही टाइप के एटम्स प्रेजेंट होंगे, तो वो चीज को हम लोग बोलेंगे एलिमेंट। मिक्सचर होता तो बहुत सारे तरीके के होते हैं, जैसे कि नींबू पानी है, एक नींबू पानी के अंदर हम देखेंगे तो चार चीज आता है, शक्कर, नमक, नींबू एंड आपका पानी, तो ये चार चीज हो गया। लेकिन अगर कोई एक एलिमेंट कब हम लोग बोल सकते हैं, जब उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके के सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं, उसके अंदर एटम्स प्रेजेंट होते हैं, that is called as the element. तो यहाँ पे डेफिनेशन भी बोलता है a substance whose molecules are made up of one और मोर एटम्स, यानी कि कोई भी सब्सटेंस का अगर मॉलिक्यूल्स हम लोग कंसीडर करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ एक ही सब्सटेंस से बना होता है यहाँ पे, तो वो उसको हम लोग बोलते हैं एलिमेंट बोलते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा। एंड बहुत सारी इसके आ, कुछ प्रॉपर्टी से डिस्कस करेंगे कि we do not get different substance by the decomposition of an element. अगर कोई भी एलिमेंट को हम लोग डिकम्पोज करते हैं, यानी कि उसको अपने फॉर्म से बाहर लेके आते हैं, तो हम लोग को अलग-अलग सब्सटेंस नहीं मिलेगा। And the smallest particles of element are made up of only one type of atom, यानी कि जितने भी टाइप के छोटे-छोटे पार्टिकल्स उसमें प्रेजेंट होंगे वो सिर्फ और सिर्फ एक ही टाइप के एटम्स से बने होंगे। And we can not see atoms with the naked eye, यानी कि जो एटम्स होते हैं, जिसको मैं बोलता हूं सबसे छोटा हिस्सा, कि एक, एक बोर्ड है, ये समझ लो एक एलिमेंट, एक एलिमेंट तो नहीं है, ये एक सब्सटेंस है, ठीक है। अगर मैं इसको इतना छोटा हिस्सा करूं कि वो और उससे छोटा हिस्सा हो ही नहीं सकता, मतलब इतना छोटा एटम क्या होगा, हम लोग की आंखों से दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। इसका मतलब एटम क्या होता है, कोई भी सब्सटेंस का एक सबसे छोटा हिस्सा या फिर कोई भी एलिमेंट का एक सबसे छोटा हिस्सा, इतना छोटा हिस्सा होता है कि हम लोग अपने नेकेड आई यानी कि खुले आंख से हम लोग उसको नहीं देख सकते। तो उसको देखने के लिए क्या लगेगा? यस you know that, उसको देखने के लिए हम लोग को लगता है माइक्रोस्कोप। बायोलॉजी वाले फील्ड में सेल्स वगैरह को देखना होता है तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप यूज करते हैं, लेकिन कुछ एलिमेंट्स वगैरह का देखना होता है तो हम लोग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का यूज करते हैं। तो जरूर से आप लोग को ये चीज समझ में आ गया होगा। बट यही एटम्स जो छोटे-छोटे होते हैं जब एक साथ मिल जाते हैं तो एटम्स मिला के क्या बन जाता है, एक मॉलिक्यूल्स। एंड जब बहुत सारे मॉलिक्यूल्स एक साथ जुड़ जाते हैं तो वो बना देता है एक कंप्लीट एलिमेंट। एंड वही एलिमेंट्स जब अलग-अलग हम लोग कंबाइन करते हैं तो मॉलिक्यूल्स बन सकता है, मिक्सचर बन सकता है, कंपाउंड बन सकता है। There are various types of terminology जो हम लोग आगे आगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एंड जितने भी एलिमेंट्स होते हैं हर एक का प्रॉपर्टीज अलग होता है, जितने भी एलिमेंट्स का मास होता है वो अलग होता है, वॉल्यूम होता है वो अलग-अलग होता है। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे और आपको डिटेल में यहाँ पे समझाते जाएंगे। तो क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये एलिमेंट क्या था ये आपको क्लियर हो गया होगा। एंड कुछ यहाँ पे बात कर ले, आ, कुछ ग्रेट साइंटिस्ट के बारे में दिया। अब नेक्स्ट पेज में आप देखोगे 94 पेज पे, तो ग्रेट साइंटिस्ट यहाँ पे बात किया है Democritus named the small particles of element atom, यानी उन्होंने वो एटम का नाम रखा गया था। सबसे छोटा हिस्सा जो रहेगा ग्रीक लैंग्वेज में एटोमोस बोलते हैं, इसका मतलब कुछ इंडिविजुअल, यानी कि उससे छोटा डिवाइड हम नहीं कर सकते, इंडिविजुअल का मीनिंग। और 1803 में जॉन डाल्टन ने, ठीक है, डाल्टन ने प्रपोज किया था ये थियरी। इन्होंने बताया था कि atom can not be created और डिवाइडेड इनटू स्मॉलर पार्टिकल्स और डिस्ट्रॉयड, मतलब जो छोटे एटम होते हैं ना उसको मैं और छोटा कर, करने की कोशिश करूंगा तो नहीं हो सकता, क्रिएट भी नहीं कर सकते, और डिस्ट्रॉय अगर करने की कोशिश करूंगा तो भी नहीं होगा, यानी कि वो इतने छोटे पार्टिकल्स होते हैं। फॉर एग्जांपल्स कॉपर है, सल्फर है, हाइड्रोजन है, there are so many types of element जो कि हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों। कल के दिन जब भी हमारा लेक्चर नंबर 2 जब मैं लेकर आऊंगा आप लोग के लिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके बाद का, जो कि एलिमेंट्स ही चल रहा है, लेकिन एलिमेंट्स कौन से टाइप होते हैं। इसके पहले मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था वन से लेकर ट्वेंटी तक के एलिमेंट्स कौन कौन से होते हैं, उसके एटॉमिक नंबर क्या होता है, उसके सिंबल्स और किस तरह से लर्न करते हैं वो भी ट्रिक्स मैंने बताया था। तो वो वीडियो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वो आपको हेल्प करेगा देखने में कि how to learn atomic number of that particular periodic table जो हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पे आपके बुक में भी आप देख सकते हैं एक कॉलम बनाया हुआ है, उसमें एक से लेकर बीस तक के एलिमेंट्स मेंशन किए हुए हैं, तो वो जरूर से देख लेना। लेकिन कल हम लोग आपको वो लेक्चर में लेके आएंगे कि किस तरह से आप लर्न कर सकते हो एंड आपको उसके बारे में बताएंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है कल के दिन, बिल्कुल स्किप मत करना कल का। तो आज के लिए मैं इतना ही, और आज का लेक्चर भी यहीं पे मैं स्टॉप करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को हमारा आज का लेक्चर वीडियो समझ में आ गया होगा। तो कैसा लगा है अपनी राय और कमेंट जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दिखाइएगा। और एक नया जो एक तरीके से हमने प्रेजेंट करने की कोशिश की, आपको एक नया तरीका ढूंढा है कि आपके सामने हम इसी प्रकार फेस वीडियो लेकर आएंगे ताकि आप लोग को ईच एंड एवरी पार्ट जो है अच्छे से मैं समझा सकूं। तो अगर ये जो तरीका है हमारा पसंद आ रहा है, ये जो वीडियो है आज का वो आपको पसंद आया है, समझ में आया दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो दोस्तों एंड बता दो कि एक नया तरीके से साइंस फिर से आ चुका है Rahul sir के साथ, तो फटाफट से सबको शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.